हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे TVS मोटर के साथ। यस, TVS मोटर भी आज के दिन दो सवा दो परसेंट अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर हम लोग बात करें तो आज के दिन भी TVS मोटर ने एक नया अपना फ्रेश 52 वीक हाई यहाँ पे अचीव किया है। ऑल टाइम हाई भी यहाँ पे कह सकते हो। थोड़ा सा मैं रिफ्रेश कर लूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्टॉक एकदम टॉप पे टॉप यहाँ पे बनाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, एक समय पे बहुत ही बुरे स्थिति से ये कंपनियां गुजर रही थी ऑटो सेक्टर वाली, चाहे फिर Bajaj की बात करें, TVS की बात करें, अभी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। एंड आज के इस तेज़ी के पीछे का एक बहुत ही सॉलिड एंड वैलिड रीज़न हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जहाँ पे कंपनी ने एक स्टेक यहाँ पे बाय किया है। सो कहाँ पे कंपनी ने स्टेक यहाँ पे बाय किया और कितना किया है, तो TVS motor acquire 28% stake in IFQM। अभी IFQM क्या है तो इसका फुल फॉर्म आप यहाँ पे देख सकते हो, India foundation for quality management. Yes, वहाँ पे उन्होंने 28% तक का स्टेक यहाँ पे एक्वायर किया। एंड आप देख सकते हैं कंपनी का जो मार्केट कैप है वो 1 लाख करोड़ के पार हम लोग को कंफर्टेबली जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। कल के दिन हम लोगों ने देखा था इनका मार्केट कैप 99,000 समथिंग समथिंग ऐसा कुछ चल रहा था। सो शेयर में तेज़ी आ गई, मार्केट कैप में बदलाव आ गया, तो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस लगातार यहाँ पे देती जा रही है। नेक्स्ट बात करेंगे Oberoi रियल्टी। आप सभी लोगों को पता ही है Oberoi रियल्टी में दो बिजनेसेस देखने को मिल जाते हैं। एक तो है उनका रियल इस्टेट का बिजनेस जो कि उनका कोर बिजनेस है, हार्ट है, और दूसरा बिजनेस है उनका होटल हॉस्पिटैलिटी का बिजनेस। ठीक है, सो होटल बिजनेस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक बहुत ही ज़बरदस्त हम लोग को चीज़ होते हुए फिलहाल तो देखने को मिले। तो Oberoi रियल्टी ने टाई अप किया है with Marriott International to develop the two hotels in M M R. M M M, M M R बोले तो मुंबई की यहाँ पे बात फिलहाल तो यहाँ पे की जा रही है। एंड ये काम लगभग 2027-28 तक कंप्लीट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो मैरियट इंटरनेशनल ये तो आप लोगों को विदेश के बाजार में भी ये शेयर देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो उसी के साथ Oberoi रियल्टी ने फिलहाल तो क्या किया, टाइप यहाँ पे किया, होटल से रिलेटेड ये टाइप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो Talbros, ये कंपनी आपको पता ही है नैनो कैप था, तब से हम लोगों ने इसको स्टडी किया था। ठीक है, then उसके बाद नैनो कैप से माइक्रो कैप बन गया, फिर स्मॉल कैप बन गया, काफ़ी तगड़े रिटर्न्स यहाँ पे बने, काफ़ी अच्छे तरीके से भागा भी था, फिर बीच में गिरा भी था, बहुत कुछ ड्रामा हुआ, बट काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कंपनी ने दिया। एंड उसी के साथ साथ कॉर्पोरेट एक्शन भी हम लोग को मिलते हुए देखने को मिला था, कुछ तो एक के बदले पाँच शेयर ऐसा कुछ हुआ था। एनीवेज, सो Talbros की अगर बात करें तो मैनेजमेंट की ओर से एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है कि उन्होंने कहा है कि Talbros की अगर बात करें तो आने वाले तीन साल में वो अपनी सेल्स को ट्रिपल करने की कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं। सो डेफिनेटली अगर वो इसमें सक्सेसफुल रहे तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस वो यहाँ पे करके दे सकते हैं। Talbros की बात करें तो इन कंपनी भली छोटी क्यों ना हो, बट इनके पास बहुत सॉलिड क्लाइंट्स भी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। बट सिर्फ क्लाइंट देखकर कभी भी किसी कंपनी में जाना नहीं होता है। मैंने इसके पहले भी ये पॉइंट आपको सिखाया, बहुत सारे टिक मार्क होने चाहिए। ऐसा नहीं कि तो ओनली वन रीज़न कि भाई क्लाइंट ही ये करके, ठीक है, जाना के लिए आप तो किधर किसी भी स्टॉक में जा सकते हो, बट अगर आपको कंफर्टेबली थोड़ा सा टफ अगर आप चेकिंग रखोगे कि ये भी होना चाहिए वो भी होना चाहिए, तो उस हिसाब से अगर जाओगे तो आप ही अपनी रिस्क को क्या कर लेते हो, थोड़ा बहुत कम यहाँ पे कर लेते हो, जो कि अच्छी बात रहती है। सो एनीवेज हम कह सकते हैं जो कंपनी है बुरी तो नहीं है, बट यस काफ़ी रिस्की टाइप की यहाँ पे कंपनी है। एक बिगनर ने तो ऐसी कंपनी से दूर ही रहना चाहिए। वॉलेटिलिटी भयंकर होती है, बीच में सत्तर परसेंट क्रैश हुआ था स्टॉक, फिर वापस कम बैक किया, क्योंकि बार बार बिजनेस इनको मिलता नहीं है, एंड जब मिलता है तो इतना ज़बरदस्त बिजनेस मिल जाता है कि स्टॉक फिर रॉकेट ही यहाँ पे बन जाता है। हाल ही में हम लोगों ने बीच में देखे थे कैसे करोड़ों के इनको डील यहाँ पे मिलते थे। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो ITC. ITC के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा टफ रहा, बट चलिए समहाउ कंपनी ने कुछ भी करके 400 के ऊपर क्लोजिंग दे दी। मतलब आज के दिन आप देख सकते हैं ITC 400 के नीचे फिसला था, ऐसा लगा था कि भाई गए, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल रहता है ना कि 400 को तोड़ दिया करके तो शायद से बियर वाले हैमर कर देंगे करके, बट नहीं, बुल्स ने थोड़ा सा यहाँ पे सपोर्ट दिखाया एंड 400 से वापस कंपनी को उठाकर 400 के ऊपर ही क्लोजिंग यहाँ पे दे दी है। सो डेफिनेटली अगर ये वापस 400 के नीचे अगर चला जाता है तो वो टेक्निकल वाले आ जाते हैं प्रेशर क्रिएट करवाने के लिए। वैसे कंपनी तो ख़राब यहाँ पे है नहीं, ठीक है, ये तो पॉइंट हम लोग को जरूर पता है यहाँ पे होना चाहिए, बट बड़ी कंपनी है, ब्लू चिप कंपनी है, सो एक ओवरऑल जो परफॉर्मेंस रहता है वो थोड़ा सा हम लोग को डिसेंट स्लो परफॉर्मेंस ही देखने को मिल जाता है। एंड काफ़ी सारे लोग इस कंपनी से थोड़ा दूर रहते हैं बिकॉज सिगरेट में वो इन्वेस्ट नहीं करना चाहते। हर किसी का अपने अपने फंडे आप ऐसे भी यहाँ पे कह सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो Zerodha. Zerodha की बात करेंगे तो उन्होंने बीच में ईटीएफ लॉन्च किया था, अभी उसी के साथ साथ Zerodha म्यूचुअल फंड ने गोल्ड ईटीएफ भी यहाँ पे लॉन्च कर दिया है। सो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। भाई भी कोई स्पॉन्सर विंसर वीडियो नहीं है, आपको पता है छः साल हो गए मैं किसी का स्पॉन्सरशिप लेता हूँ नहीं, बट जो भी इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए और जो जो पब्लिक डोमेन में चीज़ें सामने आती है वो मैं आपके सामने आपको ओपनली रख देता हूँ। बाद में जो करना है वो आप अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे भाई Paytm. Paytm से रिलेटेड इतनी सारी खबरें यहाँ पे आ रही है कि क्या ही बोलूँ, शायद से अभी वीडियो बना रहा हूँ उसके पीछे भी बैक एंड में दो तीन खबरें आ ही जाएंगी। ठीक है, आज के दिन तो पाँच परसेंट सर्किट लग गया, कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं इतने थप्पड़ खाने के बाद। ठीक है, आप यहाँ पे कह सकते हैं सामने वाले जो फुटबॉल की टीम है उसने बीस गोल मार दिए, उसके बाद आप एक गोल मार रहे हो, किस बात का सेलिब्रेशन, तो ये तो चलता ही रहता है। सो Paytm की बात करें सबसे पहले तो Paytm ने बोल दिया कि उनका जो नोडल अकाउंट है वो उन्होंने शिफ्ट यहाँ पे कर दिया है, किसके साथ, एक्सिस बैंक के साथ। ठीक है, उसी के साथ साथ जो साउंड बॉक्स है, कार्ड मशीन की बात करें, ये सब कुछ कंटिन्यू होगा बट आफ्टर पंद्रह मार्च के बाद। तो ये भी पॉइंट उन्होंने सामने रखा हुआ है। बट फिर भी अगर देखा गया अभी इनका जो गुडविल है काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका है, काफ़ी सारे लोगों ने अपना बिजनेस शिफ्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। इसलिए तो बीच में रिपोर्ट आई थी कि इनका जो रेवेन्यू है साठ परसेंट से भी ज़्यादा गिर सकता है। मतलब रेवेन्यू अगर गिर गया तो कंपनी के पास बचा क्या, वैसे भी तो कंपनी पहले से ही लॉस में हम लोग को देखने को मिल रही थी। एंड ये जो नई कंपनी होती है वो रेवेन्यू ही मतलब मार्केट शेयर को ही ज़्यादा कैप्चर करने की कोशिश करते हैं, वो मार्केट शेयर ही चला गया अभी, तो बचा क्या। तो जस्ट सर्वाइवल चलता रहेगा, तीन सौ दो सौ के ऊपर डांस यहाँ पे होता रहेगा। वापस दो हज़ार का लेवल आने के लिए मतलब अब कह सकते हो कि कंपनी को कुछ भयंकर ही कुछ तो एकदम यहाँ पे बिजनेस करना पड़ेगा एकदम ज़बरदस्त वे में, बट फिलहाल तो अभी ये तो अलग ही स्थिति में अटके पड़े हुए। Then NHAI की अगर हम लोग बात करें भाई, उन्होंने Paytm पेमेंट बैंक से रिलेटेड जो चीज़ें थी उनका नाम लिस्ट से हटा दिया है फास्टैग से रिलेटेड, ठीक है। ये भी चीज़ें हम लोग को ऑलरेडी पता थी, बट आज वो चीज़ें हम लोग को वर्कआउट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। जो नई लिस्ट की जो कौन-कौन से बैंक्स अप्रूव्ड है फास्टैग से रिलेटेड, वो एनएचआई ने अपनी लिस्ट यहाँ पे पेश यहाँ पे कर दी है। उसमें से Paytm पेमेंट बैंक का जो नाम था वो उन्होंने हटा दिया। सो अगर आपको जानना है कौन-कौन से बैंक यहाँ पे एलिजिबल है तो ये देखिए ये लिस्ट उन्होंने सामने यहाँ पे रखी हुई है। अब वीडियो को पॉज कर करके थोड़ा बहुत यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। ये देखिए ये एक लिस्ट है, ठीक है, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और दूसरी लिस्ट है ये वाली, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक, करूर वैश्य, कोटक, बहुत सारे ऐसे बैंक्स के नाम देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। हाँ, बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो Paytm का जो नाम था वो हम लोग को हटते हुए देखने को मिल चुका है। Then अगर बात करें तो चलिए इनके ऊपर जो रेस्ट्रिक्शन थे, आरबीआई ने डेडलाइन थोड़ा सा एक्सटेंड यहाँ पे कर दिया है 15 मार्च तक का। बट जैसे कि आपको पता है भाई इतने थप्पड़ पड़ चुके हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। 20 गोल जाने के बाद एक और गोल मार दिया, एक के बदले दो गोल हो गए, that's it. सो अभी तो इनको तो भाई बहुत ही बुरे समय से यहाँ पे गुजरना है। इन, जो ईडी यहाँ पे तलाश कर रही है, अगर वहाँ पे अगर कुछ मिला ना इनको तो फिर मतलब क्या बोले अभी, मतलब आप समझ जाओ कि क्या हालत इनकी यहाँ पे हो सकती है करके। तो जो बिगनर होते हैं वो इमोशनली होकर निवेश करने का विचार करते हैं, ठीक है, ये इमोशंस उनको बहुत महंगे यहाँ पे पड़ सकते हैं। मुझे समझ में नहीं आता मतलब इतने ज़्यादा डाउटफुल वाले स्टॉक में कोई क्यों ही जाना चाहता है, ठीक है। येस बैंक में भी यही हुआ था, देखो येस बैंक में कोई जाना नहीं चाहता था, पहले पहले की बात कर रहा हूँ, ठीक है। फिर वो बाद में क्यों जा रहे थे, बस इसीलिए 400 का 100 पे दिख रहा है ना तो जाएगा। अरे उसके पीछे कोई लॉजिक है, चीज़ें हैं, कोई 100 लोग उसके पीछे पड़े हुए हैं, कुछ तो उन्होंने गड़बड़ की हुई है, वो देखते ही नहीं है। सो ये जो इमोशंस होते हैं ना कि भाई वापस चलेगा करके, ठीक है, क्यों नहीं चल सकता, डेफिनेटली, बट बिजनेस तो होना चाहिए। इनके तो बिजनेस की अभी बैंड बजी पड़ी हुई है, कहाँ से होगा बिजनेस, कुछ भी नहीं, छोटा मोटा 40-50 रुपये का जंप आएगा, that's it. उसके बाद देखा गया तो बहुत बहुत टफ रहने वाले है भाई इनके नेक्स्ट नंबर अगर आप देखोगे ना, मतलब इतना भयंकर पीटने वाले हैं ना ये कि आप सोच भी नहीं सकते। इसीलिए तो मार्केट ने पहले ही पीट के रखा हुआ है, ठीक है। बाकी अगर किसी को जाना है तो भाई उसकी मर्जी। Then बात करेंगे स्पाइस जेट। स्पाइस जेट में आज स्पाइसी परफॉर्मेंस देखने को मिला, 11% की तेज़ी देखने को मिल गई, ठीक है। बीच में खबर आई थी हम लोगों को कि एम्प्लॉय के पास सैलरी देने के लिए भी इनके पास फंडिंग देखने को नहीं मिल रही है। और अभी फिलहाल हम कह सकते हैं जो स्ट्रगलिंग वाली कंपनी, स्ट्रगलिंग ही क्या भाई, खत्म ही हो गई है। गो फर्स्ट की बात करें, जिसका नाम पहले गो एयर हुआ करता था, तो ये एनसीएलटी में जा चुके भाई बैंक्रप्सी के लिए, तो खरीद लो हमें कोई तो, तो खरीदने के हिसाब से आप कह सकते हो। अजय सिंह की अगर हम बात करें जो कि स्पाइस जेट के हेड ही आप कह सकते हो, वो गो फर्स्ट को खरीदने के लिए उन्होंने बीड यहाँ पे डाल दी है। सो डेफिनेटली अगर वो गो फर्स्ट अगर इनके हाथ में लग जाता है, ठीक है, अभी ताज़ा ताज़ा ही इनके बिजनेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, तो सारे एयरक्राफ्ट सब कुछ शिफ्ट यहाँ पे होते हुए देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली स्पाइस जेट का बिजनेस एक्सपांड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। अभी ये कंप्लीशन के लिए कितना टाइम लगेगा, फंडिंग कहाँ से होगी, वो सारी चीज़ें देखने वाली बात यहाँ पे जरूर है। बट स्पाइस जेट आपको पता होना चाहिए काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है स्टॉक, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखा गया तो काफ़ी रिस्की स्टॉक रहता है। Happiest माइंड टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करेंगे, वैसे तो सैड ही करके रखा है, बट कोई बात नहीं भाई, शेयर बाजार में अगर आपने लंबी अवधि के लिए विचार किया कि मैं खलूंगा करके, तो ये तो हर किसी के साथ होना ही है, तेज़ी मंदी तेज़ी मंदी ये चलता रहता है। सो Happiest माइंड की बात करेंगे, तो थोड़ा सा हैप्पी करने वाला कौन सी खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो बस उन्होंने ए आई फर्म जो सोरोको है उनके साथ यहाँ पे टीम अप यहाँ पे कर लिया है। तो ऐसे कुछ डील्स यहाँ पे चलते रहने चाहिए जिसका फ़ायदा उनको लॉन्ग टर्म में हो सकता है। तो ऐसी खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर बात एआई की ही हो रही है तो चलिए आ जाते हैं Infosys की ओर। सो Infosys आज के दिन सवा परसेंट तेज़ देखने को मिला। एडीआर की बात करें तो ये भी एक सवा परसेंट ऊपर ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड आपको याद ही है बीच में बहुत बड़ा झटका लगा था Infosys को, साढ़े बारह हज़ार करोड़ की एआई की डील आपको याद होगा उन्होंने विड्रॉ किया था। सो उसके बाद अभी हम कह सकते हैं लगभग 2500 करोड़ की डील अभी हम लोगों को यहाँ पे Infosys को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एआई से रिलेटेड ही है, ठीक है। हम ये कंपेयर तो नहीं कर सकते साढ़े बारह हज़ार करोड़ की डील कहाँ पे और ये कहाँ पे, ये उससे आप कह सकते हैं कि कितने ज़बरदस्त, मतलब छः गुना छोटी हम लोग को ये डील देखने को मिले, बट स्टिल चलो कुछ तो हम लोग को ये डील होते हुए देखने को मिले। Infosys को इस चीज़ के चलते ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती है, ठीक है। It's a matter of time कि भाई आ, आगे पीछे थोड़ा बहुत हो सकता है करके, बट हाँ जो लास्ट टाइम उनका डील टूटा था तो काफ़ी बड़ा झटका भी इनको लगा था। अभी वापस कुछ कुछ इनको ऑर्डर्स यहाँ पे मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो इसी चीज़ का फायदा Infosys को होते हुए देखने को मिल रहा है। एवरेज स्टॉक है, एवरेज मतलब पाँच साल में डबल देने के हिसाब से आप देख सकते हैं नेट रिटर्न्स बन ही जाते हैं, कितना भी गिरे भागे, ठीक है। यूजुअली क्या होता है, स्टॉक नीचे रहेगा ना कोई नहीं खरीदेगा, स्टॉक नीचे आएगा ना कोई नहीं खरीदेगा, स्टॉक फ्लैट रहेगा कोई नहीं खरीदेगा। हाँ तेज़ी आ गई चलो खरीद लेते हैं, तेज़ी आ गई अरे चलो खरीद लेते हैं। ये जो तेज़ी वाला फैक्टर है वो बहुत ही डेंजरस रहता है। इनफैक्ट ऐसे स्टॉक आपको जब डिस्काउंट के ऊपर मिलते हैं तभी आपने विचार यहाँ पे करना चाहिए। एंड ये डिसीजन वही लोग ले पाते हैं जो कंपनी के बिजनेस को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, ठीक है। अभी बीच में मैंने वीडियो भी बनाया था, बड़े बड़े धुरंधर company Asian Paint, Berger, then उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो Bajaj फाइनेंस, ठीक है, H D F C bank जैसे बड़ी बड़ी कंपनी हम लोग को नीचे डिस्काउंट के ऊपर मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। आप स्टडी कीजिए वहाँ पे अगर जाना है कि नहीं, वही स्टॉक वापस ऑल टाइम हाई पे चले जाएंगे, फिर विचार करेंगे और फिर वापस पाँच परसेंट नीचे आएंगे तो एग्जिट की बात करेंगे, तो कैसे चलेगा। तो मार्केट हमेशा उल्टा आप लोगों ने यहाँ पे विचार करना चाहिए, सस्ते में खरीदना होता है, महंगे में बेचना होता है। हम महंगे में ही हमेशा खरीदने के लिए यहाँ पे जाते हैं, तो वर्कआउट कैसे होगा, ठीक है। तो चलिए जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।